विश्व प्रसिद्ध श्री महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग में दीपावली पर्व का जश्न शुरू हो गया है। आज तड़के चार बजे भस्मारती में बाबा महाकाल का जल अभिषेक व श्रृंगार के बाद फुलझड़ियां जलाकर आरती की गई और दीपोत्सव मनाया गया है। बाबा के दरबार में अन्नकूट लगा, जिसमें महाकाल को छप्पन पकवानों का विशेष भोग लगाया गया। ठंड आरंभ होते ही रूप चौदस से महाकाल को गर्म जल से नहलाने की भी परंपरा है। आज से बाबा महाकाल गर्म जल से स्नान की शुरुआत की गई, जो कि महाशिवरात्रि तक चलेगी। महाकाल मंदिर में दीपावली उत्सव मनाने की परंपरा खास है। आज रूप चौदस एवं दीपावली दोनों पर्व एक साथ होने के कारण यहाँ रोजाना की तरह होने वाली भस्मारती के पहले बाबा महाकाल का चंदन से उपटन किया गया, फिर सुगंधित द्रव्यों से स्नान कराया गया। यह स्नान अभ्यंग स्नान कहलाता है, जो कि वर्ष में एक बार होता है। बाबा का अभ्यंग स्नान भी अपने आप में खास है। चूँकि कार्तिक माह की चौदस से ठंड की शुरुआत मानी जाती है, इसलिए यहाँ सुबह बाबा महाकाल को गर्म जल से स्नान कराया जाता है और गर्म जल से स्नान की यह प्रक्रिया महाशिवरात्रि तक प्रतिदिन जारी रहती है।
दीपावली पर्व के एक दिन बाद पड़वा पर देश भर में होने वाले अन्नकूट के आयोजन की शुरुआत भी उज्जैन के बाबा महाकाल से ही होती है। यहां सुबह चार बजे अन्नकूट का आयोजन किया गया, जिसमें छप्पन प्रकार के व्यंजनों का भोग महाकाल को लगाया गया था। आरती में पंडित पुजारियों व श्रद्धालुओं ने उत्साह के साथ फुलझड़ी जलाई और दीपावली का जश्न मनाया। यूं तो बाबा के दरबार में रोज भस्मारती होती है, पर आज की भस्मारती अन्य दिनों की अपेक्षा कुछ विशेष रही।
मैंने भस्म आरती अटेंड की और बहुत अच्छा लग रहा है। उन्हीं का आशीर्वाद है जो उन्होंने मुझे यहाँ पे बुलाया। बस उनका आशीर्वाद बना रहे, सब अच्छा रहे, बस यही मनोकामना।
और दीपावली पर्व है, इसलिए सबसे पहले दीपावली की शुभकामना पूरे देशवासियों को, नगरवासियों को और भगवान महाकालेश्वर का शुभ आशीष प्राप्त हो। साथ ही आज दीप महोत्सव और रूप चौदस मनाई गई। प्रथम दिवस पर यहाँ पर भगवान का अन्नकूट महोत्सव और रूप चौदस के पर्व को मनाया गया है। रूप चौदस पर्व के रूप में भगवान को पुजारी परिवार की महिला द्वारा उपटन लगाकर भगवान का रूप निखारा गया और उसके साथ ही भगवान की पूजा की गई।
और व्यापार व्यवसाय है और कई मैं यूनिटों का अध्यक्ष भी हूँ। इसी उपलक्ष्य में हमने एक नया ग्रुप बनाया, महाकालेश्वर ग्रुप, जो कि एक सौ दस जनों की संख्या में हम हमारी पच्चीस कारों से निकले थे। पिछले पंद्रह दिन से हमारी तैयारी चल रही थी। भिन्न प्रकार से कोई हमारा साथी इक्यावन प्रकार की मिठाई, इक्यावन प्रकार की नमकीन, इक्यावन प्रकार का ड्राई फ्रूट, इसी प्रकार एक सुंदर सा बनता हुआ साफा, इसी प्रकार हम बीस पच्चीस दिन से पूरा लग रहे थे और हमारा सभी का मन बन चुका था कि हम दीपावली इंदौर में, उज्जैन में ही मनाएंगे।
की अनुभूति हुई है जिसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती और उसको शब्दों में नहीं बताया जा सकता। पर बहुत ही खुशी, उल्लास, ऐसा लग रहा है दिवाली आ, मतलब कुछ नई खुशियाँ लेके आई है, इस तरह का महसूस हो रहा है।
बाबा महाकालेश्वर को सबसे पहले भोग लगता है, रूप चौदस को लगता है। अभी चौदस है, शाम को अमावस्या, तो अमावस्या महापर्व में बाबा को छप्पन भोग से ज़्यादा लगाया गया है और ये हर साल लगता है। बाबा का पंचामृत हुआ और उपटन चढ़ दिया। साल में एक बार पुजारी परिवार की महिला उसको उपटन चढ़ाती है। उपटन चढ़ाने के बाद कर्पूर आरती होती है और वो भी बाद में भगवान को महाभोग लग के आरती होती है।
गोलू दलवानी की तरफ से, महाकाल ग्रुप की तरफ से छप्पन भोग लगाया गया। आज हमें अपने जितने भी लोग आए सब भाग्यशाली है, क्योंकि महाकाल देव बाबा ने बुलाया है उनको जरिया बना के। आज जो भी यहाँ पे आया है वो जो भी मन्नत लाया है वो पूरी होगी, ये हमारा वादा है। झोलियाँ भर के जाएगा, कुबेर के भंडार खुल गए उनके लिए, अन्न सब लक्ष्मी माँ उनके घर वास करेगी।
Khabar Madhya Pradesh के लिए उज्जैन से मुरली मनोहर जोशी की रिपोर्ट। Madhya Pradesh की लगातार खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। Madhya Pradesh के कई जिलों व तहसीलों में संवाददाता नियुक्त करना है। हमसे जुड़ने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करें।